Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 16 Natural Resources. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो लेक्चर नंबर 3 है, इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है, यानी कि आज के दिन फाइनली हमारा ये जो चैप्टर नंबर 16 है Natural Resources, ये हो जाएगा टोटली कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम जब हमारा जब नेक्स्ट लेक्चर आएगा साइंस का, उसमें हम लोग आपके लिए एक और न्यू चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तो ऑलमोस्ट हमारा 16 चैप्टर आज कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तो आप सोच सकते हो कि ऑलमोस्ट हमारा पोर्शन खत्म होने वाला है। तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, जितने भी चैप्टर्स हुए हैं वीडियोस दोबारा देखो दोस्तों, जितना ज़्यादा देखोगे उतना ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगा, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर होगा और उतना अच्छे मार्क्स आप स्कोर कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं। <clears throat> आज का जो टॉपिक है दोस्तों, ठीक है, थोड़ा गला आज परफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश कर रहा हूं आप लोग के लिए रेगुलर बेसिस पे वीडियो बनाने के लिए। ठीक है, तो भी आप देखो यहाँ पे आप कोशिश करोगे ना तो लेक्चर नंबर 3 में हमारे कुछ पार्ट्स रह गए थे। आपको याद होगा कि लेक्चर नंबर 2 में हमने एक टॉपिक की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम था फ्यूल। ठीक है, तो फ्यूल्स हम लोग देख रहे थे एंड फ्यूल्स में हमने कोल पढ़ा था, कोयला। ठीक है ना, हमने जो है कोयला देखा था, आपको मैंने बताया था कि किस प्रकार कोल जो है इसका फॉर्मेशन होता है जमीन के अंदर, कितने सालों से दफन है वो, एंड that's why वो कन्वर्जन होते होते कार्बन डिपॉजिट होते होते because of tremendous pressure and temperature, उसके वजह से क्या हुआ, ये कोयले का फॉर्मेशन हुआ। और जो हम लोग आज के डेट में एज ए फ्यूल इस्तेमाल करते हैं ना, कहीं कहीं आप देखोगे तो कोयले से ही खाना बनता है, कोयले से ही इंडस्ट्रीज चलती है, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो कोयले से अभी भी हो रहा है, पहले के जमाने में तो होता ही था। ठीक है, लेकिन उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हमारा लेक्चर नंबर 3 है, इसमें हम लोग को सबसे पहला जो टॉपिक पढ़ना है दोस्तों, जिसका नाम है Mineral oil. ठीक है, तो कोल के बाद जो फ्यूल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए आज के डेट में वो है Mineral oil. अब Mineral oil का मतलब क्या होता है? <clears throat> Mineral oil को एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्रूड ऑयल। अब ये क्रूड ऑयल क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि Mineral oil या फिर क्रूड ऑयल की अगर मैं बात करूं, एक ऑयल है जो हमें जमीन के अंदर से मिलता है। कौन सा ऑयल दोस्तों? अगर मैं एक बात आपको यहां पे बोलता हूं कि हमारा जो पेट्रोल आता है, डीजल आता है, केरोसिन आता है, ये तीन ही मेन चीज होते हैं। उसके अलावा पैराफिन, वैक्स एंड टर्पेंटाइन जैसे बहुत सारे अलग अलग चीजें होती है, लेकिन उसके बारे में आप ज्यादा नहीं जानते हो, आप छोटे हो उसके लिए। जैसे जैसे आगे जो बढ़ोगे आप उसको जानोगे, लेकिन फिलहाल में तो आप तीन चीज तो हमेशा जानते हो। एक तो आपका पेट्रोल जिससे गाड़ी चलती है, डीजल गाड़ी चलती है, केरोसिन जिससे बहुत सारे घरों में चूल्हे भी जलते हैं आज के डेट में। गैस तो सबके घर में आ गया, लेकिन केरोसिन से बहुत सारे लोग <clears throat> आज भी जो है स्टोव वगैरह पे कुछ ऐसे जो एकदम लोअर क्लास पीपल जो आते हैं, एकदम गरीब जो आते हैं, वो आज भी चूल्हे पे I mean to से जो स्टोव होता है ना, केरोसिन स्टोव, रॉकेल जिसको बोलते हैं, मिट्टी का तेल बोलते हैं, ठीक है, तो इससे खाना बनाते हैं, तो वो आज भी इस्तेमाल होता है। तो ये चीज़ आता कहाँ से? अब पेट्रोल अलग से आता है, डीजल अलग से आता है, केरोसिन अलग से आता है। बट दोस्तों यहाँ पे आप लोग को ये चीज़ नहीं पता होगा कि ये तीनों चीज़ और इसके अलावा जो वैक्स होता है आपका, ग्रीस होता है, पैराफिन्स होते हैं, ये सभी चीज़ ना एक ही चीज़ से बनता है जो कि है आपका क्रूड ऑयल या फिर Mineral oil. तो होता ये है दोस्तों कि जैसे मैंने आपको एक स्टोरी सुनाई थी कि लगभग करोड़ों साल पहले हमारे अर्थ के ऊपर डायनासोर्स हुआ करते थे, अलग अलग प्रजाति के जानवर थे, पेड़ पौधे बहुत सारे थे। तो जैसे प्रलय आ गया, जैसे हमारा अर्थ खत्म हो गया, डिजास्टर हो गया उसके ऊपर, तो पूरे के पूरे जो ऑर्गेनिजम्स थे बड़े बड़े और प्लांट्स वगैरह थे सब जमीन के अंदर दफना हो गए। तो प्लांट्स वगैरह से कन्वर्ट क्या हो गया, कोल बन गया। लेकिन जो जानवर थे, अब इतने बड़े बड़े जानवर थे, उनके बॉडी में क्या था, फैट्स था। अभी ऑब्वियसली हमारे, हम इतने छोटे इंसान हैं, मतलब हाइट में देखा जाए तो बड़े बड़े जानवर से तो छोटे ही दिखते हैं ना, तो हमारे पास भी फैट होता है, चर्बी होता है हमारे पास, करेक्ट है। वैसे बड़े बड़े जानवर के बाद बहुत ज्यादा चर्बी होता था, बहुत मोटे मोटे बड़े बड़े जानवर होते थे, खासकर डायनासोर्स। तो उनका जो फैट था, चर्बी था, वो क्या होता है, एक तरीके से ऑयली होता है ना, तो वो पूरा जमीन के अंदर चला गया, दफन हो गए वो लोग, गड़ गए वहां पे जाके। एंड धीरे धीरे कार्बन डिपॉजिट होता गया, कार्बन होते गया, एंड सालों साल बीतते बीतते लगभग लाखों करोड़ों साल के बाद वो जो ऑयल था वो ब्लैक ऑयल में कन्वर्ट हो गया। एंड वो black oil it is a mixture, किसका किसका मिक्सचर है, अलग अलग ऑयल के फैट्स का, मतलब अलग अलग जानवर के फैट्स का मिक्सचर है। उसके अंदर कुछ ट्रीज, पेड़ पौधे, छोटे अलग जानवर, दूसरे अलग जानवर, मिट्टी, ये सभी चीज मिल मिल के, और साथ में जो कार्बन ऑटोमेटिकली जो डिपॉजिट होता है अकॉर्डिंग टू द years जो पास ऑन होते रहते हैं, उसके हिसाब से जब वो डिपॉजिट होता है उसके अंदर, तो वो पूरा चेंज होते हुए because of temperature, because of pressure, वो चेंज होते होते क्या बन गया दोस्तों, एक ऑयल बन गया, काला तेल, कच्चा तेल जिसको बोलते हैं, काला तेल। वो काला तेल को क्या बोलते हैं, क्रूड ऑयल, ठीक है। अब वो क्रूड ऑयल को हम क्या करते हैं, हम इंसान लोग स्मार्ट है ऑब्वियसली, सबसे स्मार्ट एनिमल इस दुनिया में हम ही हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हमने एक रास्ता ढूंढ निकाला कि अगर जमीन को खोदा जाए अंदर, उसको बोरवेल जैसा किया जाए अंदर अंदर तक, सिर्फ जमीन के नहीं समंदर के अंदर भी होता है। जब ओशन का टॉपिक आएगा तो मैं बताऊंगा आप लोग को, लेकिन समंदर के अंदर भी ऐसा ड्रिलिंग किया जाता है, लगभग मतलब पंद्रह पंद्रह बीस बीस किलोमीटर अंदर ड्रिल किया जाता है, बहुत अंदर अंदर ड्रिल किया जाता है दोस्तों यहाँ पे, और उसके बाद निकलता है उसमें से ऑयल। कौन सा ऑयल, दिस Mineral oil या फिर क्रूड ऑयल जिसको नाम बोलते हैं हम लोग। तो क्रूड ऑयल क्या निकलता है, एक गंदा तेल होता है, एक काला कलर का ब्लैक ऑयल रहता है, फॉसिल फ्यूल भी बोलते हैं इसको। तो क्रूड ऑयल निकलता है एंड वो क्रूड ऑयल को क्या किया जाता है, सप्लाई किया जाता है अलग अलग चेंबर्स से, अलग अलग देशों में, अलग अलग जहां पे उसको निकाला जाता है। एंड वो ऑयल को लिया जाता है और उसको डिस्टिलेशन किया जाता है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें एक ही ऑयल से, एक ही क्रूड ऑयल से ना अलग अलग चीजें निकाला जाता है। तो सबसे पहला जो प्योर निकलता है वो पेट्रोल निकलता है, मतलब उसमें से निकालते हैं, फिर डीजल निकलता है, केरोसिन। यानी एक ही ऑयल से डिस्टिलेशन जब हम लोग करते जाएंगे ना तो वो क्या हो जाएगा, पेट्रोल डीजल केरोसिन बनते जाता है। और उसमें से लास्ट में जो कचरा बच जाता है ना, तो वो भी कचरा नहीं होता है, वो भी कहीं ना कहीं वैक्स, कहीं ना कहीं डीज पैराफिन्स, ये ग्रीस वगैरह जो होते हैं ना, इसके तौर पे काम आता है। क्लियर है? तो ये चीज़ आपको याद रखना है दोस्तों। एंड मैं आपको वही बता रहा था कि कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये जो ज़मीन के अंदर जो ऑयल है कब तक रहेंगे यार, सालों से यूज़ कर रहे हैं हम लोग, सौ साल दो सौ साल से यूज़ कर रहे हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं कभी ना कभी खत्म हो जाएगी। इसके लिए हम लोग आज के डेट में बोलते हैं यार पेट्रोल डीजल खत्म हो गया तो गाड़ी कैसे चलेगी, तो इसके लिए हम इलेक्ट्रिक गाड़ियां के ऊपर फोकस कर रहे हैं आज के डेट में। तो उम्मीद करता हूँ कि करंट अफेयर्स भी आपको पता होगा कि क्या चल रहा है आज के डेट में, लेकिन हम ज़्यादा नहीं बात करेंगे क्योंकि आपका सिलेबस जो है इतना ही था। तो नॉर्मली ये आपको समझ में आना चाहिए। और ये जो ऑयल मिलता है ना, लगभग हज़ार से लेके तीन हज़ार मीटर की गहराई में आपको मिलता है। <coughs> सॉरी, माफ कीजिएगा।
ठीक है, तो ये बात हो गई फ्यूल्स की। ठीक है, तो फ्यूल्स आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अब नेक्स्ट, सॉरी, फ्यूल्स के अंदर आपका जो पहला टॉपिक है Mineral oil, ये आपको समझ में आ गया होगा। पहला टॉपिक हो गया Mineral oil. वैसे हम लोग को एक और टॉपिक पढ़ना है दोस्तों जिसका नाम है Natural gas. तो Natural gas भी सेम उसी प्रकार है जिस प्रकार आपको जमीन के अंदर से ऑयल मिलता है, क्रूड ऑयल जिसको बोलते हैं हम लोग, जिससे हम लोग पेट्रोल डीजल केरोसिन बनाते हैं, उसी प्रकार आप जमीन के अंदर खोदोगे ना तो ये पेट्रोल वगैरह जहां पे मिलते हैं, पेट्रोल नहीं सॉरी माफ कीजिएगा, क्रूड ऑयल वगैरह जहां पे मिलते हैं वहां पे ना एक गैस भी मिल जाता है। क्योंकि देखो जैसे कि हम लोग कुछ खाते हैं तो हमारे अंदर कैसे गैस बन जाता है, हम लोग उसको रिलीज करते हैं, करेक्ट है। तो वैसे ही जमीन के अंदर इतने दिनों से कुछ ना कुछ पड़ा हुआ है तो उसके अंदर से भी गैस निकलेगा, तो वो गैस कहाँ जाएगा, जमीन के अंदर ही कहीं ना कहीं घूमता रहेगा। तो उसको भी ड्रिल करके बहुत सारे लाइक चेंबर्स बना के होल करके उसमें से भी गैस को कलेक्ट किया जाता है। एंड ये जो Natural gas है ना, इसमें दो टाइप के गैस को कलेक्ट किया जाता है। एक होता है, मतलब गैस तो एक ही होता है लेकिन उसको कंप्रेस करके किया जाता है, that's why it is called as the CNG, compressed natural gas. आपको पता होगा आज के डेट में पेट्रोल डीजल के अलावा एक और गैस से गाड़ी चलती है जो कि है CNG, compress natural gas. CNG stations भी आ गए आजकल तो, यानी कि पेट्रोल पंप पे आप देखोगे तो पेट्रोल डीजल और उसके थर्ड ऑप्शन रहता है सीएनजी। तो ऑटो रिक्शास वगैरह जब सीएनजी वगैरह पे चलती है, और एक और गैस निकलता है जिसको बोलते हैं एलएनजी। एलएनजी का मतलब होता है लिक्विफाइड Natural gas. <clears throat> ये हो गया कंप्रेस्ड Natural gas, यानी कि गैस है लेकिन दबाया हुआ, कंप्रेस किया हुआ, और ये लिक्विड के फॉर्म में Natural gas है, that's why it is called as the liquefied natural natural gas. Clear है? ये दो चीज आपको याद रखना है। तो सीएनजी और एलएनजी के फॉर्म में होता है। और ये जो गैस होते हैं ना Natural gas, इसके मेन कंपोनेंट की अगर मैं बात करूं तो मेन कंपोनेंट्स क्या होते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूं। तो एक कंपोनेंट है सी एच फोर, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मीथेन। तो सबसे ज्यादा जो Natural gas के अंदर जो गैस प्रेजेंट होता है वो मीथेन गैस होता है। और ये आपको पता ही है कहीं पे भी गटर वगैरह होता है ना, तो जो आपको स्मेल आता है ना वो कौन सा गैस का होता है, मीथेन गैस का होता है। तो ऑब्वियसली आप समझ जाओगे कि जमीन के अंदर भी ऐसे टाइप के गैस ज्यादा प्रेजेंट है। लेकिन मीथेन के अलावा भी और भी ऐसे बहुत सारे गैस है जो इस Natural gas के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा तादाद में अगर देखा जाए तो लगभग सी एच फोर यानी मीथेन जो है आपको अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा प्रेजेंट रहता है <clears throat> Natural gas के अंदर। और इसके अलावा दो दो तीन चीजें और होती है, जैसे कि सी टू एच सिक्स, इसको बोलते हैं इथेन, ठीक है, तो ये भी थोड़ा प्रेजेंट रहता है, ठीक है। उसके बाद बात करूं सी थ्री एच एट, जिसको बोलते हैं प्रोपेन, ठीक है, ये भी थोड़ा प्रेजेंट रहता है। और इसके अलावा एक और होता है सी फोर एच टेन, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्यूटेन। ये सब आप हायर स्टैंडर्ड में पढ़ोगे कि ये ईथे, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, septane, octane, nonane, decane, ये बहुत सारे होते हैं जब आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे। और घबराना नहीं है, डरना नहीं है यार, क्या बोल रहे हैं सर, कुछ डरना नहीं है, मैं हूं आपके लिए, सब सिलेबस पढ़ाता हूं साइंस का, मैं सेवेंथ एट नाइन टेन हर एक के चैप्टर्स पढ़ाता हूं, तो मैं ही पढ़ाऊंगा तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। मैं हूं आपके लिए, जो भी चैप्टर्स है वो बने हुए हैं ऑलरेडी, आपको फिर भी डाउट लगेगा तो आप जाके देख सकते हो, आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बहुत ईजी सब्जेक्ट होता है साइंस, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है और थोड़ा सा कंसेप्चुअल नॉलेज जो कि मैं प्रोवाइड करता हूँ वो पढ़ने की जरूरत है, और कुछ नहीं। साइंस बहुत ईजी है, लोग डरते हैं, खाली लोगों ने डर का माहौल पैदा कर लिया, साइंस बहुत हार्ड है, साइंस बहुत हार्ड है, बहुत ईजी होता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो ये मीथेन तो प्रेजेंट होता है, लेकिन इसके अलावा ये तीन भी सबसे ज्यादा प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, आपके Natural gas के अंदर। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया रहेगा। अब कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं, ये जो गैस होते हैं Natural gas की अगर मैं बात कर रहा था, तो इसके कुछ कैरेक्टर्स जो होते हैं ना, कैरेक्टरिस्टिक्स यानी प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग बोलते हैं, याद है? तो प्रॉपर्टीज जो होती है, ये गैस की खासियत क्या है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, अगर मैं बात करूं, ये जो गैस होते हैं Natural gas जो मैंने बात किया सीएनजी एलएनजी, ये बहुत जल्दी आग को पकड़ लेते हैं, फायर बहुत जल्दी कैच करते हैं। जैसे कि अगर गैस यहाँ पे है, सीएनजी यहाँ पे प्रेजेंट है, फॉर एग्जांपल मैंने जैसे माचिस लाइक लाइट किया, माचिस जलाया, वैसे ही वो आग पकड़ लेगा, ब्लास्ट भी हो सकता है। तो ये बहुत खतरनाक चीज़ है देखा जाए तो, इसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। एक और चीज़ है कि जब आप इसको जलाओगे ना तो कोई भी वेस्ट जल्दी प्रोड्यूस नहीं होता है। जैसे कि आप कोई भी आ, जैसे कि कूड़ा कचरा जलाते हो तो कैसे धुआं निकलता है, वेस्ट निकलता है, वैसे लेकिन ये जो गैस होते हैं सीएनजी एलएनजी, इसका कोई भी कचरा नहीं निकलता है। साथ में ये पॉल्यूशन भी बहुत कम करता है, लेस पॉल्यूशन करता है, बहुत कम पॉल्यूशन करता है, क्योंकि इसमें से सिर्फ एक ही हार्मफुल गैस बाहर आता है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है, लेकिन वो भी बहुत जरा सा होता है, थोड़ा सा होता है। इसके लिए ज़्यादातर लोग सीएनजी आजकल इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारा पॉल्यूशन कम होगा तो ऑब्वियसली हमारा जो इन्वायरमेंट होगा, जो हमारा वातावरण रहेगा, वो भी क्लीन हो जाएगा। तो ये कुछ ईजी इसके प्रॉपर्टीज होते हैं एंड बहुत ही अच्छे प्रॉपर्टीज होते हैं। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स यानी विशेषता माना जाता है इस गैस की, जो कि है बहुत ईजीली इसको, इसको आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। इजीली ट्रांसपोर्ट करने का मतलब क्या है दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा पेट्रोल डीजल को यहाँ पे बड़े बड़े टैंकर्स में भर के लेके जाते थे, लेकिन हमेशा रिस्क रहता है कहीं ना कहीं, ठीक है ना। लेकिन ये सीएनजी वगैरह क्या होता है, बस पाइपलाइन कनेक्ट कर दो आप और पाइपलाइन से कहीं पे भी पहुंचा दो। बहुत सारी जगह पे आज भी हो रहे हैं, स्टेशन हो गए वहां से पाइपलाइन कनेक्टेड है, लोगों के घर में भी आ सकते हैं, ठीक है। ये नहीं, एक और गैस होता है एलपीजी, उसके बारे में बात करूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा कि ये गैस, ये गैस not गैस, ये गैस जो है इजीली ट्रांसपोर्ट हो जाता है एंड बहुत इसके कैरेक्टरिस्टिक्स भी आपको समझ में आ गया रहेगा। तो अब दोस्तों एक और गैस यहां पे मैं बताना चाहता हूं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है, एलपीजी। जैसे ये कंप्रेस Natural gas है, ये एलएनजी यानी लिक्विफाइड Natural gas है, वैसे ही एक और एक और गैस आता है जो कि इसी चीज से बना होता है, जो कि है liquefied petroleum gas. L for liquefied, P for petroleum, G for gas. तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी, कुछ याद आया? एलपीजी इज नथिंग बट जो आपके घर में सिलेंडर बाटला रखा हुआ है जिससे आप खाना बनाते हो, वही होता है एलपीजी गैस। अब इसमें दो चीज प्रेजेंट होते हैं, याद रखना। ये किससे बनता है? एलपीजी गैस जो है तो उसको बनाया जाता है, लेकिन कैसे बनता है वो चीज जानना बहुत जरूरी है। जानकारी के लिए तो आपको बता दूं कि दो जो गैस होते हैं, प्रोपेन और ब्यूटेन, ये प्रोपेन और ब्यूटेन को थर्टी इज टू सेवेंटी रेशियो में थर्टी परसेंट प्रोपेन होता है और बचा हुआ जो सेवेंटी परसेंट है वो ब्यूटेन होता है। आपको याद है ये वाला देखो, प्रोपेन और ब्यूटेन कहां से मिल रहा था हम लोग को? जमीन के अंदर से ही मिल रहा था, Natural gas के फॉर्म में मिल रहा था ना, ये Natural gas है, इसके फॉर्म में मिल रहा था। तो हम क्या करेंगे, ब्यूटेन, प्रोपेन को और ब्यूटेन को लेके आपस में मिला देंगे और उससे थर्टी परसेंट प्रोपेन डाल के सेवेंटी परसेंट ब्यूटेन डाल के हम लोग बना देते हैं क्या, लिक्विफाइड पेट्रोलियम। और इसके भी आइसोमर्स यूज होते हैं, जैसे कि आइसोप्रोपेन, आइसोब्यूटेन ऐसे होते हैं। ये सब आप हायर स्टैंडर्ड में पढ़ोगे, लेकिन फिलहाल में इतना याद रखो, प्रोपेन और ब्यूटेन मिला के आपका जो घर में सिलेंडर है ना, उसमें जो गैस होता है वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी गैस होता है। और उसको सिलेंडर्स में इसलिए रखा जाता है ताकि इजीली आपके घर में गैस स्टोव पे डाल के आप उसको खाना बना सको। और एक चीज इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये माना जाता है दोस्तों एलपीजी के अंदर, इसके अंदर एक केमिकल भी डाला जाता है, एक और गैस डाला जाता है जिसका नाम है दोस्तों इथाइल मैरकैप्टे, ठीक है ना, इथाइल मैरकैप्टन।
ठीक है, इथाइल मैरकैप्टा करके एक गैस होता है, ये डाला जाता है। क्यों डाला जाता है? कभी देखो नोटिस किया होगा आप, देखो स्मार्ट लोग हैं। पहली बात तो मैं आपको ये बोलूंगा दोस्तों, आपका जन-, जनरेशन जो है ना ये बहुत स्मार्ट है, यहाँ से बहुत स्मार्ट है, लेकिन आप सोचते नहीं हो क्योंकि आपका ध्यान ज्यादातर आपके गेम्स खेलने हैं उसमें होता है। लेकिन खेलो दोस्तों, मैं मना नहीं करता हूँ, लेकिन फोकस रहो यार। बहुत सारी चीजें होती है, हो, ऐसी होती है दुनिया में, जो चीज हो रही है तो वो क्यों हो रही है ये जान, जानो, तभी तो मजा आएगा लाइफ का यार। लाइफ हम लोग ऐसे ही जी के खत्म कर देंगे क्या? नहीं ना यार, हम लोग को बहुत सारी चीज सीखना होता है यार, बहुत सारी चीजें, हर दिन कॉम्पिटिशन होता है। हम सोचते हैं ना आज आराम कर लेंगे कल करेंगे, तो यार हर दिन आप आराम करोगे तो कोई और आपसे आगे निकल जाएगा। तो आप आराम मत करो, आराम मतलब बॉडी को रेस्ट मिलना चाहिए। सात से आठ घंटा स्लीप मिल गया मतलब आपको बॉडी को आराम मिल गया। बाकी आपका बॉडी और ब्रेन इतना टैलेंटेड है ना कि इतना आप काम करवाओगे ना उतना वो करने के लिए तैयार होगा। बस यहां से आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा। तो मैं आपको बात कर रहा था एक चीज की, इथाइल मैरकैप्टा की। तो आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि जब भी ना गैस लीक होता है, आपके घर में जो गैस होती है वो जब लीक होती है ना तो आपको एक स्मेल आता है, हम लोग को पता चल जाता है गैस लीक हो रहा है। तो वो जो स्मेल आता है ना वो जानबूझ के ये जो इथाइल मैरकैप्टा नाम का जो केमिकल है वो डाला जाता है एलपीजी के अंदर, ताकि जब भी कोई गैस लीक हो जाएगा तो इसका स्मेल आ जाएगा। वो गैस, वो जो स्मेल आता है ना आपको, इस चीज का स्मेल होता है, ना कि ये ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन का, प्रोपेन और ब्यूटेन का स्मेल नहीं होता है, वो इस चीज का स्मेल होता है। क्योंकि ये चीज डालते हैं स्मेल आएगा तभी तो हमें पता चलेगा कि यार स्मेल आ रहा है, और हम फटाफट से ऑफ कर देंगे उसको ताकि एक्सीडेंट्स ना हो, ब्लास्ट ना हो, आप, आप सुरक्षित रहो। तो ये भी देखना हमारी जिम्मेदारी है, दैट्स वाई ये चीज़ डाला जाता है। सोचो हम कितने स्मार्ट है, ठीक है, तो इससे आपको पता चल जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया रहेगा। बहुत सिंपल सा एंड बहुत ही ईजी चीज़ था। अब यहाँ पे ये हमारा natural gas and mineral oil ये सब का पार्ट यहाँ पे खत्म होता है, और दो चीज़ छोटे छोटे बचे हुए इसको फटाफट से कंप्लीट करा दूंगा ताकि ये चैप्टर भी आज कंप्लीट हो जाए, जो कि है forest resources and ocean resources, यानी जंगल से हमें क्या मिलता है, Forest resources क्या है और ओशन से हमें क्या मिलता है। बहुत ही मजेदार टॉपिक है और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये चीज पता भी है ऑलरेडी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा नजर डाल देंगे फास्ट फास्ट में ताकि आपको ईच एंड एवरी पॉइंट जो है वो समझ में आ जाए। तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, हम लोग यहाँ पे आपके लिए है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा था सबसे पहले हम लोग का जो टॉपिक होने वाला है अभी ये है हमारा Forest resources, ठीक है। चलो हेडिंग डाल देते हैं, Forest resources. अब देखो Forest resources, फॉरेस्ट का मतलब होता है जंगल, ठीक है। जंगल हर किसी ने देखा होगा अपने लाइफ में, नहीं देखा होगा तो मूवीज में, टीवीज वगैरह में तो देखा ही होगा। तो जंगल इज नथिंग बट एक ऐसा चीज होता है जिसमें बहुत सारे वैरायटी ऑफ प्लांट्स, जिसको हम लोग ट्रीज भी बोल सकते हैं, ट्रीज बोल लो, प्लांट्स, ट्रीज और एंड एनिमल्स। एनिमल्स जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स माने जाते हैं फॉरेस्ट के लिए। तो जंगल एक ऐसा चीज होता है जिसमें पेड़ पौधे तो रहते ही हैं, प्लांट्स छोटे छोटे होते हैं, हर्ब्स प्रेजेंट होते हैं, बड़े बड़े पेड़ प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन इसके अलावा जंगली जानवर, वाइल्ड एनिमल्स भी इसके अंदर रहते हैं, जो कि एक कंप्लीट बैलेंस बनाते हैं हमारे फॉरेस्ट के अंदर। तो लगभग अगर देखा जाए हमारे पूरे अर्थ के ऊपर, पूरे वर्ल्ड में थर्टी परसेंट ऐसा एरिया है लैंड का जो कि क्या है, जंगल है। यानी कि अगर मैं पूरा जमीन को कंसीडर करूँ, आपको पता है सेवेंटी परसेंट पानी है, थर्टी परसेंट लैंड है पूरे अर्थ में से। लेकिन वो जो थर्टी परसेंट लैंड है उसमें हंड्रेड परसेंट में से देखा जाए तो थर्टी परसेंट सिर्फ जंगल है, जिसमें से आधा से आधा सबसे बड़ा जंगल कहाँ है आपको पता ही है, रेन फॉरेस्ट ब्राजील में, ठीक है। आपको पता ही है ऐसे बहुत सारे आपको जगह मिलेंगे, ठीक है। तो थर्टी परसेंट जो टोटल लैंड हमारे पास जो प्रेजेंट है उसमें से थर्टी परसेंट कितना है, जंगल है, यानी कि फॉरेस्ट है। और इसके अगर फंक्शंस की बात करें तो आपके लिए जो फॉरेस्ट होता है वो इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जैसे मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, फंक्शन बता रहा हूँ इसका फॉरेस्ट का, तो ये क्यों इंपॉर्टेंट, इसके कुछ फंक्शंस है, क्योंकि जंगल का होना अभी भी आज के डेट में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लोग इसको काट देते हैं, खत्म कर देते हैं, बिल्डिंग्स बना देते हैं, लेकिन यार जंगल होना आज भी इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जंगली जानवर कहाँ जाएंगे, एनिमल्स बेचारे कहाँ जाएंगे। आप सोचो यार, अगर आपने जंगल कट कर दिया, उसमें लायन टाइगर रहते हैं, आपने जंगल ही काट दिया तो लायन टाइगर कहाँ जाएंगे, आपके घर में आ जाएंगे, आपको खाने लगेंगे। तो इसके लिए मेंटेन करने के लिए, बैलेंस मेंटेन करने के लिए जंगल वाले चीज़ को जंगल में ही छोड़ दो, इंसान को अपने इधर पे ही छोड़ दो। तो जरूरी नहीं है कि आपको डेवलपमेंट करने का मतलब ये है कि आप पूरा जंगल ही क्लियर कर दो। डेवलपमेंट अपनी जगह है, लेकिन जंगल अपनी जगह है। इसके लिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट एक नियम, एक कानून, एक लॉ बनाया हुआ है। तो एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत सारे अलग अलग टाइप के प्लांट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो पेड़ पौधे होते हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये Forest resources हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और इसके अलावा बात करें, ये सॉइल इरोजन को भी प्रिवेंट करता है, क्योंकि ज़मीन जो प्रेजेंट है ना, जो प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं, जो पेड़ पौधे प्रेजेंट है, तो जब भी कोई पानी आता है तो पानी मिट्टी को बहा के लेके चले जाता है। तो उस चीज़ को सबसे अच्छा कौन रोकता है, प्लांट्स रोकता है। तो जब प्लांट्स रहेंगे तभी तो सॉइल इरोजन नहीं होगा ना, मिट्टी बह के नहीं जाएगी, वो रुकी रहेगी अपनी जगह पे, ठीक है। साथ ही में अगर मैं बात करूं तो बहुत ही अच्छा एक एक चीज माना जाता है परकोलेशन ऑफ वाटर। तो परकोलेशन ऑफ वाटर का मतलब क्या होता है कि जो पानी होता है ना, जमीन के अंदर जाना चाहिए, तभी तो वो पानी का सोर्स जमीन के अंदर जाएगा। हम लोग खोदते तो पानी मिलता है ना, तो कहां से आता है, बारिश का पानी हो, फ्लड का पानी हो, कैसे का भी पानी हो, वो जमीन के अंदर सोख सोखना चाहिए। तो कौन सोख पाएगा, जब प्लांट्स रहेंगे तभी वो सोख पाएगा, क्योंकि उसके रूट्स पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। ये एक चीज हुआ। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि जो बाढ़ वगैरह आते हैं ना, फ्लड्स वगैरह आते हैं, इसको भी कंट्रोल करता है पेड़, क्योंकि अगर एक खाली जगह है तो वहां पे पानी इजीली बह सकता है, लेकिन अगर पेड़ पौधे रहेंगे तो पानी को वहीं पर रोक देते हैं, पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो फ्लड को रोकना, बाढ़ को रोकने का भी काम फॉरेस्ट करता है, इसके लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्लियर है? तो फॉरेस्ट का आपको समझ में आ गया। वाइल्ड लाइफ तो प्रोटेक्ट करता है, एनिमल्स को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन दोस्तों इसका और बहुत सारे रिसोर्सेज जो हमारे लिए काम आते हैं वो आपको जानना जरूरी है। एक इंपॉर्टेंट चीज है कि हमारा जो फॉरेस्ट होता है ना, वो मेडिसिनल पर्पस के लिए बहुत ज्यादा काम आता है, दवाइयों के तौर पे। अब दवाइयों के तौर पे बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो आज के डेट में हम लोग अभी भी इस्तेमाल करते हैं for treatment of various disease. जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे अगर बता दूं, एक प्लांट होता है जिसका नाम है अदुलसा, ठीक है ना, नीम होता है, मैं सब नहीं लिखाऊंगा लेकिन आपको पता ही होगा। और ये सब कुछ ऐसे टॉपिक्स है ना कि आप लोग का बस अपना सोचना चाहिए, बस आप सोचोगे तो आंसर लिख पाओगे। मेडिसिनल प्लांट्स अगर आपको कोई पूछता है एक्सप्लेन द मेडिसिनल प्लांट्स, यार दिमाग में आना चाहिए मेडिसिनल प्लांट्स कौन से होते हैं। अदुलसा होता है, नीम होता है, तुलसी होता है, ठीक है ना, यूकैलिप्टस होता है। तो ऐसे बहुत सारे टाइप के प्लांट्स आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। तो मैं आपको कुछ रफली बता देता हूं कि अडुलसा जो होता है, अडुलसा जो है वो कफ एंड कोल्ड, खांसी और सर्दी के लिए ठीक करने के लिए काम आता है। नीम जो होता है वो भी आपका यहाँ पे फीवर और कोल्ड ठीक करने के लिए, बुखार एंड कोल्ड अगर हो गया तो उसको ठीक करने के लिए काम आता है। तुलसी तो आपको पता ही है, कफ ठीक करने के लिए काम आता है। इसके अलावा पेरीविंकल होता है, पेरीविंकल एक फ्लावर होता है, वो आपको कैंसर ठीक करने में काम आता है, मतलब एडवांस लेवल पे नहीं, इनिशियल लेवल पे कैंसर ठीक करने में काम आता है। फिर एक और होता है बेल, ठीक है ना, बेल पत्ता, बेल पता है ना आपको, वो भगवान शंकर के ऊपर चढ़ाते हैं बेल पत्ता। तो बेल पत्ता जो होता है वो डायरिया, आपको अगर यहाँ पे लूज मोशन हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए काम आता है। इसके अलावा अगर बात करें सिनामन जो होता है, दालचीनी बोलते हैं हिंदी में, सिनामन एक मसाला होता है एक तरीके से, पर है तो प्लांट ही ना। तो सिनेमन अगर बात करें तो ये आपका डायरिया भी और साथ में नोजिया, यानी कि जो वॉमिटिंग का सेंसेशन आता है ना, आपको ऐसा लगता है कि वॉमिटिंग हो जाएगा, उल्टी हो जाएगा, तो उसको रोकने के लिए। तो इतने सारे मेडिसिनल प्लांट्स है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा, मेडिसिनल प्लांट्स है, इसका यूज क्या होता है, ये अपने मन से भी आप लिख सकते हो, जो आपको नॉलेज होगा वो आप लिख सकते हो। इसके अलावा अगर बात करूं दोस्तों, और भी बहुत सारे यूजेस है प्लांट्स के। वुड, लकड़ी जो होता है, इससे हम लोग बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स बना सकते हैं, बहुत सारे ऐसी चीजें होती है, फर्नीचर्स बना सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना, फर्नीचर्स होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे ऐसी चीजें मुझे तो याद भी नहीं आ रही अभी देखा जाए तो। और सिलेबस में तो आप जो लिखा है जरूरी नहीं है कि आप रट्टा मार के जाओ, ठीक है ना। मैं हमेशा एक चीज बोलता हूँ, जो सिलेबस में इंक्लूड है वो तो पढ़ो, लेकिन इसके अलावा भी जो आपके पास नॉलेज है वो भी काम आएगा ना आपको, तो वो भी लिख सकते हो। और आपको कोई पूछता है कि what are the use of forest resource, तो फॉरेस्ट रिसोर्स में जो चीज लिखा है वही लिखोगे क्या? नहीं, आप कुछ भी लिख सकते हो। फॉरेस्ट रिसोर्स मेडिसिन बनाने में काम आते हैं, फॉरेस्ट रिसोर्स आपके लकड़ी जो है फर्नीचर, आर्टिकल्स, वुड के बने हुए चेयर्स, ये सब बनाने में काम आता है, तो ये आप लिख सकते हो, ठीक है ना। इसके अलावा आप देखोगे तो जंगल के जो पेड़ पौधे होते हैं वो फाइबर्स के तौर पे काम आते हैं, फाइबर्स बनाने के लिए। बाम्बूज जो होते हैं वो भी शेल्टर बनाने के लिए काम आते हैं जंगल में। गम्स निकलते हैं, गम, ठीक है ना, जो गम होता है ना, स्टिकी सब्सटेंस पेड़ में से निकलता है, गम हो गया, रेजिन्स हो गए, रबर्स हो गए, ये सभी चीज कहां से निकलता है? फॉरेस्ट के रिसोर्सेज से तो निकलता है और इससे हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और इसके अलावा भी देखा जाए, जो हमने तो अभी सिर्फ प्लांट्स की बात करी है, लेकिन एनिमल्स की भी अगर बात करेंगे जो जंगल से हमें आते हैं, उससे भी बहुत सारा इंपॉर्टेंट है कि वो हमारे इकोसिस्टम को नीट एंड क्लीन रखते हैं, ठीक है ना, हमारा जो फूड चेन है उसको मेंटेन करते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें जो आपको समझना पड़ेगा और आप लिख सकते हो, ठीक है। सैंडलवुड हो गया, प्लांट में चंदन का लकड़ी, सैंडलवुड बहुत महंगा बिकता है दोस्तों, आपको पता ही होगा, ठीक है ना, इससे भी बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, तो वो आपको पता होगा। और इसके अलावा लास्ट में मैं एक छोटा सा टॉपिक कराना चाहता हूं दोस्तों, यहाँ पे ओशियन का रिसोर्स, ठीक है। ये तो बात हो गया फॉरेस्ट रिसोर्स, वैसे एक छोटा सा और टॉपिक है, दो मिनट का काम है, उसके बाद ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। तो हम लोग बात करेंगे ओशियन रिसोर्स, ठीक है, इसको खत्म कर देते हैं। ओके, ओशियन यानी कि जो आपका समंदर होता है, जो आपका महासागर बोलते हैं ना, जिसको ओशन बोलते हैं, तो उसके रिसोर्सेज क्या क्या है। अगर हम बात करें ओशन रिसोर्स की, तो देखो बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो ओशन से मिलती है, लगभग करोड़ों चीज, टन्स ऑफ, ठीक है ना, टन्स जो बोलते हैं ना, हजारों की तादाद में हम लोग को बहुत सारे सामान जो है ओशन से मिलते हैं। जैसे कि अगर बात करूं, बहुत सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं जो हम लोग को ओशन से मिलते हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो हमें ओशन से मिलते हैं, बहुत सारी ऐसी वस्तुएं होती है जो हम लोग को ओशन से मिलते हैं। और बायो रिसोर्सेस यानी कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, बायो रिसोर्स जिसको बोलते हैं, वो भी हमें ओशन से मिलते हैं। तो क्लियर कट अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं आ, कुछ मिनरल्स के नाम लिखूं यहाँ पे, तो अगर टिन हो गया आपका, टिन, आयरन, जिंक, ये सभी चीज। फिर उसके अलावा अगर मैंगनीज हो गए, मैंगनीज, ठीक है ना, मैंगनीज, सल्फर, ये सभी चीज, और भी बहुत सारे दोस्तों यहाँ पे लिखा होगा तो टाइम खत्म हो जाएगा, तो लेकिन मैं यहाँ पे आपको वही चीज बता रहा हूँ। आप अगर देखोगे, ध्यान से सोचोगे और कहीं पे रिसर्च करोगे तो आपको पता चलेगा कि लगभग बहुत सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं जो जमीन से भी मिलते हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जो समुद्र के अंदर जो जमीन होती है वहां से मिलते हैं, समुद्र के अंदर कहीं ना कहीं आज भी आप देखोगे, क्योंकि इतना बड़ा समुद्र है कोई ढूंढने नहीं जाता है, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो उस डायरेक्शन में जाते हैं और ढूंढते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो there are so many products. और इसके अलावा भी देखा जाए तो बहुत सारे ऐसी चीजें होती है जो बहुत कीमती होती है, जैसे कि कॉन्चेस होते हैं, ठीक है ना, शंख वगैरह होते हैं, शेल्स होते हैं, ठीक है ना। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ऑयस्टर्स, ठीक है, आपको पता ही होगा ऑयस्टर्स, ऑयस्टर होता है शेल जैसा, उसके अंदर मोती होती है, ठीक है ना। तो वो मोती अगर मिल जाते हैं, जैसे उसको हम लोग बोलते हैं रियल पर्ल्स बोलते हैं, ठीक है ना, पर्ल, पर्ल यानी मोती। तो रियल पर्ल्स अगर सच्चा अगर बोलते हैं ना हम लोग एकदम न्यू मोती अगर आपको मिल जाता है, यानी कि कोई भी तरीके का मोती अगर मिल जाता है जो कि बहुत रेयरली फॉर्म होता है, लेकिन वो मोती आपको पता होगा हीरा चांदी मोती बोलते हैं। तो हीरा इज महंगा, डायमंड इज महंगा, चांदी इज महंगा, ठीक है समझ में आया। लेकिन मोती जो होता है वो गोल्ड से भी महंगा मिलता है, यानी सोने से भी महंगा बिकता है कौन सा मोती। तो ये रियल पर्ल्स बोलते हैं, ये बहुत ही रेयरली मिलता है, लेकिन अगर मिल गया तो बहुत ज्यादा है, जो कि बहुत ज्यादा क्या होता है, कॉस्टली माना जाता है। तो ये भी चीज हमें कहां से मिलता है, ओशियन में से मिलता है। और इसके अलावा अगर बात करें तो Mineral oil, जैसे मैं आपको बताया था स्टार्टिंग में कि हम जमीन खोदते पाइपलाइन डालते हैं ताकि Mineral oil यानी कि क्रूड ऑयल जो होता है वो निकाल सके, क्रूड ऑयल जिससे हम लोग पेट्रोल डीजल बनाते हैं। तो Mineral oil भी समुद्र के अंदर बीच में बड़े बड़े जहाज होते हैं, बड़े बड़े क्या होते हैं, बोट्स होते हैं, शिप्स जिसको बोलते हैं, उसमें मशीन्स लगे होते हैं और वो कंटिन्यूसली डिगिंग करते रहते हैं, खोदते रहते हैं और हर दिन का क्रूड ऑयल निकालते रहते हैं। एक कंपनी भी है, आपको पता ही होगा, ONGC, oil and oil and gas natural corporation, आप सर्च कर लेना इसके बारे में, बहुत ही पुरानी कंपनी, इंडिया की कंपनी है, गवर्नमेंट ऑथराइज। तो ये Mineral oil निकालती है, क्रूड ऑयल निकालती है, नेचुरल गैसेस निकालती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा तादाद में हमारा इस्तेमाल होता है। तो ये भी बहुत सारी चीज़ें। और इसके अलावा कुछ खाने की चीज़ भी मिलती है, जैसे कि फूड प्रोडक्ट्स की अगर मैं बात करूँ, फूड प्रोडक्ट्स मतलब डायरेक्ट नहीं खाओगे, लेकिन अगर हम बात करें फिशेस, मच्छियाँ, तो आधे से ज़्यादा जो यहाँ पे लोकल पीपल होते हैं, जो आसपास के लोग होते हैं, उनका जो रोजी रोटी का जरिया होता है वो फिशेस होते हैं, ठीक है ना। समुद्र में जाते हैं, फिश मारते हैं, फिश में बॉम्बे डक, बॉम्बे डक बोलते हैं इसको, बॉम्बिल बोला जाता है मराठी में, ठीक है ना, pomfret, Bombay duck, and there are so many types of fishes, हम लोग उसका जिक्र नहीं करेंगे। फिर झींगे हो गए, श्रिम्स, ठीक है ना, कोलबी, ठीक है, श्रिम्स हो गए, लॉबस्टर्स हो जाते हैं बड़े बड़े, ठीक है, लॉबस्टर्स हो जाते हैं जो कि श्रिम्स के कैटेगरी के आते हैं, थोड़े बड़े होते हैं, ठीक है, लॉबस्टर्स हो गए। And there are so many चीज, क्रैब हो गए, लॉबस्टर्स हो गए, एंड देखा जाए तो सी कुकुम्बर हो गया। ऐसे देखा जाए तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको वहां पे मिलेंगे। Cod fish, shark fish, cod liver oil निकाला जाता है उसमें से। तो ऐसे बहुत सारे चीज आज भी मिलते हैं और बहुत सारे इसका इस्तेमाल होता है। तो यही था दोस्तों हमारे ओशियंस का, एंड इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें जो कि आपको पढ़ने मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है Ocean resources, जितने भी टाइप के रिसोर्सेज थे यहाँ पे खत्म होता है, और इसी के साथ ये जो चैप्टर है हमारा Natural Resources, ये भी होता है खत्म। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों हमारा ये चैप्टर आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, हर एक टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। एंड जब भी हम लोग आएंगे नेक्स्ट लेक्चर लेके, इसमें हम लोग आपके लिए और एक चैप्टर जो इसके बाद का चैप्टर होगा चैप्टर नंबर 17, उसकी भी शुरुआत कर देंगे। और जल्दी से जल्दी कोशिश कर रहे हैं कि आपका चैप्टर्स जितने भी है कंप्लीट हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा है, प्लीज हमें कमेंट करके बताना, ओके। एंड ये वीडियो जैसा भी लगा है अपना हॉनेस्ट रिव्यू दोगे तो हम लोग को अच्छा लगता है, अगर आप प्यार दिखाते हो तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो प्लीज वीडियो को एक तरीके से कमेंट जरूर करना ताकि हम लोग को राय और सजेशन आपका मिल सके। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज लाइक करो दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगता है लाइक करते हो तो लाइक करो, शेयर करो मैक्सिमम पीपल तक। यार पता नहीं क्यों आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो I guess, लेकिन शेयर करोगे तो ही लोगों का भला होगा दोस्तों। आप अपना भला कर रहे हो तो वीडियो देख रहे हो पूरा, लेकिन यहाँ पे आप पहुंच गए और ये मेरी बातें आप सुन रहे हो तो प्लीज शेयर करना यार, कम से कम आठ दस लोगों को तो शेयर करो ताकि उनको बोलो यार इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्चुअल नॉलेज और कोई नहीं देने वाला। तो शेयर करो मैक्सिमम पीपल तक, सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो फटाफट से चैनल को भी Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.